आज का सबसे बड़ा न्यूज़ दोस्तों, TDDCA part one, part two और पार्ट थ्री। पार्ट वन बीस से तेईस वालों, पार्ट टू उन्नीस से बाईस वालों के लिए और पार्ट थ्री जो अठारह से इक्कीस वाले हैं उनके लिए सबसे बड़ा न्यूज़ आज इस पेपर में दोस्तों दिया हुआ है। क्या कुछ न्यूज़ में दिया हुआ है आगे इस वीडियो में आप सब जो जानने वाले हैं। तो इसमें दिया हुआ है, लंबित परीक्षाएं फंसी, अब मार्च में ही शुरू हो सकेगी स्नातक पार्ट वन की परीक्षा। स्नातक पार्ट वन मतलब सेशन 2020 से 23 वालों का। एक और बात इसमें लिखा है, चलिए हम इसको पढ़कर आप सभी दोस्तों को आसानी से बता देते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, थोड़ा हम जूम आउट कर देते हैं। बिहार विश्वविद्यालय की लंबित परीक्षाएं फिर फंस गई है। विश्वविद्यालय को स्नातक की परीक्षाओं के लिए सेंटर ही नहीं मिल पा रहे हैं। गुरुवार को परीक्षा विभाग के कर्मचारियों के शाखा पदाधिकारी के साथ स्नातक पार्ट वन की परीक्षा के लिए सेंटर और समय पर चर्चा की, लेकिन परीक्षार्थियों के हिसाब से सेंटर उपलब्ध नहीं हो पाने की बात सामने आई। ऐसे में अब किसी भी हाल में स्नातक की परीक्षाएं मार्च में ही शुरू हो सकेंगी। जी हाँ दोस्तों, स्नातक पार्ट वन और पार्ट टू और पार्ट थ्री की परीक्षा अब मार्च में होगी। ये तो सबसे बड़ा न्यूज हो गया। चलिए आगे क्या कुछ दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है, दरअसल अगले माह इंटर और फिर मैट्रिक की परीक्षा शुरू होगी। इसके लिए अधिकतर कॉलेज सेंटर बनाए जा चुके हैं। विश्वविद्यालय प्रशासन की स्नातक पार्ट थर्ड 2018 से 21, यहाँ दोस्तों पार्ट थ्री, पार्ट थ्री यहाँ पे लिखा हुआ है, स्नातक पार्ट थर्ड 2018 से 21 की परीक्षा के बाद स्नातक पार्ट वन सेशन 2020 से 23, जहाँ दोस्तों पहले पार्ट थ्री की परीक्षा होगी, उसके बाद पार्ट वन की, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है स्नातक पार्ट टू उन्नीस से बाईस की परीक्षा लेने की तैयारी है। लेकिन विभाग का कहना है कि अब मार्च से पहले ये परीक्षा नहीं हो सकेगी। अगले माह इन छात्रों का परीक्षा फॉर्म भरवाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका फॉर्म मार्च में नहीं, फरवरी में आपका परीक्षा फॉर्म भरवा लिया जाएगा और मार्च में आपका एग्जाम हो जाएगा। इस पर परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजय कुमार ने कहा कि पीजी फोर्थ सेमेस्टर का परीक्षा फॉर्म भराने की तिथि जारी की गई है। दो से तीन दिनों में स्नातक के लिए भी फॉर्म भरने पर निर्णय ले लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका फॉर्म फरवरी में भराएगा और आपका एग्जाम मार्च में होगा। यहाँ और एक और बात लिखा है, अभी पार्ट टू की होनी चाहिए थी परीक्षा, लेकिन पार्ट वन की भी नहीं हुई, इससे छात्रों को दिक्कत। यहाँ पे लिखा हुआ है, स्नातक सेशन 2020 से 23 सत्रों के छात्रों की अभी पार्ट टू की परीक्षा होनी चाहिए थी, लेकिन स्नातक पार्ट टू की परीक्षा भी नहीं हो सकी। इसी तरह स्नातक उन्नीस से बाईस के छात्रों को अभी अभी पार्ट थर्ड की परीक्षा की तैयारी होनी चाहिए थी, लेकिन अभी पार्ट वन के रिजल्ट में सुधार हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, हमको आशा नहीं, पूरा उम्मीद है कि इस न्यूज़ को आप सब समझ चुके होंगे। कहने का मतलब है कि आपका एग्ज़ाम मार्च में होगा और फॉर्म फरवरी में भरा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही कुछ और न्यूज़ निकल कर आता है तो लेकर आते हैं नया वीडियो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।